Very very good evening to all of you. तो डियर स्टूडेंट, आज के टॉपिक में हम Deciles को डिस्कस करेंगे। Deciles बच्चे होता क्या है कि किसी भी पर्टिकुलर सीरीज को 10 इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दो आप, और हर पार्ट का जो एंड वाला जो डेटा होगा उसको हम जो है फर्स्ट Deciles कहेंगे, सेकंड पार्ट का एंड वाला डेटा होगा उसको हम सेकंड Deciles कहेंगे, और थर्ड पार्ट का जो एंड वाला डेटा होगा उसको हम थर्ड Deciles कहेंगे। तो कुल मिलाकर के बच्चे यह है कि कोई भी एक सीरीज हो उसको आप 10 इक्वल पार्ट में आप उसको आप डिवाइड कर दें। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक से लेकर के आपके पास में 100 तक की काउंटिंग है, मैं एक छोटा उदाहरण दे रहा हूं आपके सामने। उसको 10 इक्वल पार्ट में डिवाइड करोगे तो आपका 1 टू 10, देन फिर 20, देन में 30 तक। तो फर्स्ट सेगमेंट का लास्ट वाला कौन सा है आपके पास में, आपका 10 है। तो ये आपका 10 जो डेटा है आपका ये फर्स्ट Deciles है। इसी तरीके से अगर आपके लिए मान लीजिए एक से लेकर 100 तक नहीं है, एक से लेकर के आपके पास में 10 तक ही डेटा है, तो उसको 10 इक्वल पार्ट में डिवाइड करोगे तो पहला पार्ट 1 हो गया, दूसरा पार्ट 2 हो गया, इस तरीके से वो 10 इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। अगर 1 2 आप 10 लिखते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, तो फर्स्ट पार्ट कौन हुआ, दिस वन। 10 इक्वल पार्ट में डिवाइड करोगे तो, तो ये आपके पास में Decile 1, Decile 2, Decile 3, Decile 4, इसमें बस एक ही नंबर आ रहा है आपका। बात समझ गए? तो Deciles का मतलब क्या होता है बच्चे, किसी भी डेटा को 10 बराबर भागों में बांट देना। क्लियर है? फर्स्ट जो पार्ट है, पार्टीशन है, उसका जो है आपके पास में लास्ट डेटा फर्स्ट Deciles होगा, सेकंड का लास्ट जो डेटा होगा वो आपका सेकंड Deciles होगा। तो Deciles आप निकालोगे तो Deciles पे डेटा क्या है वो तो आपको देख के पता लग जाएगा, लेकिन आपको पता कैसे लगेगा कि फर्स्ट Deciles मतलब कि 10 सेगमेंट आपने इक्वल पार्ट में डिवाइड करा, 10 पार्टीशन कर दिए, तो फर्स्ट पार्टीशन का एंड वाला डेटा जो है वो कहां पर मिलेगा, क्या मिलेगा बाद में देख लेंगे, पहले कहां मिलेगा ये तो पता होना चाहिए आपको। तो इसलिए उसका एड्रेस लेना पड़ेगा आपको। तो ये वही है कि आपके पास में डी वन देखोगे तो N plus one divided by ten. अब सेम फॉर्मूला अप्लाई होगा, 2 के लिए बस 2 से मल्टीप्लाई, 3 के लिए बस 3 से मल्टीप्लाई आप करेंगे। फॉर एग्जाम्पल लेते हैं, सब में वही फॉर्मूला लगेगा जो अभी तक आप यहां पर करते आए हैं। हाँ जी, तो यहां पर अगर आप देखते हैं, मैं पहले Deciles की बात कर लेता हूं, उसके बाद बात करूंगा आगे। देखो बच्चे, डेटा है मेरे पास में, सबसे पहले क्या करते हैं, इसको हम असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर लेते हैं। तो 9 स्टूडेंट्स हैं यहाँ पर, सबसे पहले जो है मार्क्स है, सबसे लो मार्क्स है 7, उसके बाद आपके पास में मार्क्स है यहाँ पर 12, 10, ट्वेल्व, ये थोड़ा सा फॉन्ट छोटा पड़ रहा है। हाँ जी, तो क्या क्या हमारे पास में, seven, seven, ten, twelve, fifteen, twenty, twenty five, eighteen है, सॉरी फिफ्टीन के बाद एटीन है, eighteen, twenty, twenty five, thirty eight, one two three four five six seven eight, और एक आपके पास में कौन सा रह गया, twenty, fifteen, eighteen, seven, twenty five, thirteen, twelve, nine data है ना हमारे पास में, नाइन, ट्वेंटी फाइव आ गया, ट्वेंटी आ गया, फिफ्टीन आ गया, फोर्टी फाइव, ये डेटा मेरे पास में फोर्टी फाइव, दिस वन। हाँ जी, तो क्या क्या पूछ रहा है आपसे इसमें, find the values of the D two and D eight. चलिए डी टू Deciles टू, तो पहले मैं क्या निकालूँगा यहाँ पर, साइज ऑफ, दिख रहा है आपको, दिख रहा है, ठीक है, साइज ऑफ डी टू, जो कि फॉर्मूला क्या होगा डी टू के लिए, वही हमारे पास में N plus one and divided by ten, ten parts में डिवाइड कर रहे हैं ना, और ये क्या है टू है, तो टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो टू सॉल्व करेंगे तो nine plus one divided by tenth term, तो क्या आ जाएगा मेरे पास में, ये आ जाएगा सेकंड टर्म सॉल्व करने पर। क्लियर है बच्चे? अब सेकंड टर्म आपका आ गया, तो आपका सेकंड टर्म पे क्या है, तो आपका डी टू की वैल्यू बेसिकली क्या आएगी, सेकंड टर्म क्या है आपका, सेकंड टर्म पे आपके पास में टेन है, तो डी टू की वैल्यू आपके पास में टेन आ गई। इसी तरीके से आप यहाँ पर डी एट भी निकाल सकते हैं। डी एट कैसे निकालेंगे आप, size of D eight equals to eight N plus one by N plus one by tenth item. Solve करते हैं एट, और यहाँ सॉल्व करते हैं वन, और सॉल्व करते हैं एट्थ आइटम।
और एट्थ आइटम क्या है, one two three four five six seven eight. तो मेरे पास में क्या आ गया, ये आपके पास में थर्टी एट, ये आंसर है। तो बहुत साधारण सवाल था जो कि मैंने आपको अभी किसमें करना सिखाया, ये ये मैंने आपको individual series में करना सिखाया है। हाँ, अगर डेसिमल में आ जाता, लाइक यहाँ पॉइंट में आ जाता, फॉर एग्जांपल 8.25 समथिंग कुछ ऐसा आ जाता, तो क्या करते मैं वही से जैसे लास्ट क्लास में करा था हमने, क्या eighth term plus 0.25 bracket nine term minus eight term, समझ गए, जो लास्ट क्लास में पढ़ा था हमने वैसे ही कर देते अगर आपको डेसिमल में आ जाता तो ये। हाँ जी, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपके पास पे आपको डी टू और डी फोर निकालना है। तो बस सबसे पहली बात तो आप इस बात को समझ लेंगे कि बच्चे कभी भी आपके पास पे जहां पर आपको एड्रेस लेना पड़ता है, साइज लेना पड़ता है, तो वहां पर आपके पास में कभी भी कभी भी अगर आपके पास पे वहां पर ये एफ है, वाई नहीं है, एफ है, ठीक है, इसको मैं एक बार कर देता हूं, एफ है, तो मैं पहले क्या करूंगा, उसका सी एफ निकालूंगा। तो इसी तरीके से फिफ्टीन ट्वेंटी ऐड कर दूंगा, थर्टी फाइव और फिफ्टीन, फिफ्टी, सिक्सटी एट, अस्सी, क्लियर है सी एफ। अब उसके बाद आपको क्या निकालना है, डी टू। तो बस पहले आप साइज ऑफ डी टू ले लीजिए, साइज ऑफ डी टू। तो साइज ऑफ डी टू कैसे लेंगे आप, two bracket n plus one divided by tenth term. अब सॉल्व करते हैं हम, तो size of D two equals to size of D two equals to, अब मेरे पास में दो और मेरे पास में एन, एन क्या है मेरे पास में, एन कितने टर्म से टोटल मेरे पास में eighty plus one divided by ten.
टर्म। तो सॉल्व करूंगा मैं यहाँ पर 81, 8.1, तो 16.2 विथ टर्म आ जाएगा सॉल्व करने पर इसको। अब देखिएगा सी एफ में 16.2 का इसमें, इसमें मिलेगा ना आपका इसके अंदर, तो यहाँ पर आपका डेटा क्या है 5, तो बेसिकली यहाँ पर डी टू क्या मिलने वाला है आपको बच्चे 5, तो ये आपका आंसर है। तो डिस्क्रीट सीरीज बेहद आसान है। क्लियर है बच्चे? बच्चे आपके पास में जो डिस्क्रीट सीरीज है उसके अंदर आपको असेंडिंग ऑर्डर में करने की रिक्वायरमेंट नहीं रहती। अच्छा यहाँ पर आपके पास असेंडिंग ऑर्डर में नहीं है, हाँ तो भैया पहले इसको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना पड़ेगा। मैं ध्यान नहीं दिया इस बात पे कि 10 के बाद 5 आ गया। डेटा पहले आपका असेंडिंग ऑर्डर में ही रहेगा, बिल्कुल करेंगे, क्यों नहीं करेंगे जी। जनरली क्या रहता है कि डिस्क्रीट सीरीज में असेंडिंग ऑर्डर में ऑलरेडी अरेंज होता है डेटा। हाँ जी, पहले आपको एक्स दोबारा से करना पड़ेगा यहाँ पर। बिल्कुल सही क्वेश्चन पूछा आपने। एक्स को जरा आप करें और एक एफ को भी फिर रीअरेंज करेंगे। एक्स क्या है आपके पास में? एक्स आपके पास में है सबसे पहले 5, इसका फ्रीक्वेंसी साथ में लिखे, कंफ्यूज नहीं हो जाएंगे, तो 20, उसके बाद 7, 15 और उसके बाद 8, 12, 8 के बाद 10, 15 और उसके बाद 11, 18। ये करने की जरूरत है बच्चे, इसको नहीं इससे करेंगे। अब अब यहां से आप क्या करोगे, यहां से आप अपना एक सी एफ कैलकुलेट करोगे। कैसे? 20 और 15, 35 और 12, 47 और 10, 57 और आपका 5 और 60 और ये 80। और इस तरीके से आप साइज ऑफ डी टू अब आप करेंगे। यहां पर जनरली रहता है अरेंज, बट इसमें नहीं है तो करना पड़ेगा। Size of D two equals to two bracket n plus one divided by tenth term. Size of D2 equals to 2 और n plus one, n plus one क्या है हमारे पास में, n क्या है हमारे पास में 80 plus 1 divided by 10th item.
हाँ जी, तो साइज ऑफ डी टू क्या आ गया आपके पास में, साइज ऑफ डी टू वही आ जाएगा आपके पास में, उस पर तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Eighty eight point one multiply two sixteen point two eighth item. तो बस डी टू की वैल्यू क्या आई आपकी, डी टू की वैल्यू आई सिक्सटीन पॉइंट टू एथ कहाँ पर आएगा, इसमें भी नहीं आएगा, ठीक है। क्या है आपके पास में ये बीस फर्स्ट में आ जाएगा ना आपका सिक्सटीन पॉइंट टू एथ फर्स्ट में आपका आ जाएगा, इसका तो थर्टी फाइव तक है, तो फर्स्ट वाला डेटा कौन सा आपका पाँच, इससे पहले कौन सा आंसर आया था हमारा पाँच, हमारा ये करेक्ट आंसर है। क्लियर है बच्चे? हाँ जी, जरा क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन क्या है बच्चे, Percentile पे आ गए हम तो ये, हाँ, find the data calculate the seventh decile. देखो बच्चे यहां पर देखें अब, अब आपके पास में क्या है कि कॉन्टिन्यूस सीरीज है, तो कोई बात नहीं, कॉन्टिन्यूस सीरीज में ऑलरेडी आपका असेंडिंग ऑर्डर में रेंज है, तो बस आप एफ का क्या करें, आप एफ का सी एफ कर दीजिए। तो वन फोर फिफ्टीन और बीस छत्तीस, मतलब इक्कीस छत्तीस और तिरतालीस, सेवेंटी नाइन और बत्तीस, एक सौ ग्यारह और नौ, एक सौ बीस, और नीचे यहाँ पर आपके पास में एन इक्वल्स टू क्या आ जाएगा एक सौ बीस। तो यहाँ पर सबसे पहले आप क्या करेंगे, साइज लेंगे, तो क्या निकालना है, डी सेवन, सेवंथ Deciles. तो size of D seven, formula क्या लगने वाला है इसका, सेवन ले रहे हैं, seven N plus one divided by ten term या आइटम। तो आप देखेंगे साइज ऑफ एक कंटिन्यूस सीरीज में कभी भी प्लस वन नहीं आता है, एन बाय टेंथ टर्म, ठीक है। Size of D seven equals to, आप क्या करेंगे यहां पर सेवन और ये कितना आपके पास में एक सौ बीस बटा दस, और ये क्या जाएगा आपके पास में एटी फोर्थ टर्म। अब एटी फोर्थ टर्म कौन सा है आपका, उसकी बात करते हैं। एटी फोर कहां पर आएगा आपका, दिस वन इसमें आएगा, इसमें आएगा आपका 84, सी एफ में देखते हैं ना, इसमें तो नहीं, इससे आगे आएगा 84। क्यों, क्या, कैसे है ये, ये सब चीज़ें बता चुका हूँ पहले आपको। फॉर्मूला क्या अप्लाई करोगे आप इसका? आपका डी सेवन अगर आपको निकालना है तो फॉर्मूला अप्लाई क्या करोगे? फॉर्मूला अप्लाई करोगे आप इसमें L plus seven N by four minus C F upon F into I, यही करोगे। तो चलिए, इसमें आपका एल क्या है? इसमें एल आपका 80 है और आपका आई क्या है? गैप आपका कितने का आ रहा है? 10 का। और आपका जो है एफ क्या है कि फ्रीक्वेंसी कौन सी है आपकी? 32। और आपका सी एफ क्या है? तो इसके ऊपर वाला सी एफ होगा दिस वन 79, जो कि पहले से करते आ रहे हैं। अब बस आपको अप्लाई करना है यहाँ पर डी सेवन के लिए। आपका एल सेवन, एन आपका क्या है? एन आपके पास में, अ, seven N by four already हम कैलकुलेट कर चुके हैं, 84 minus C F 79 upon F 32 into I 10, D seven five upon, solve करते हैं हम 80 और प्लस फिफ्टी बाई थर्टी टू, तो रिजल्ट क्या है हमारा 81.5625, ये हमारा इसका आंसर है। क्लियर है बच्चे? क्लियर है? कोई डाउट? तो कंटिन्यूस सीरीज में आपका Deciles हो गया। अब मैं Percentile की बात करता हूं। Percentile क्या होता है? हाँ जी बच्चे, Percentile क्या होता है बेसिकली? मैंने पहले भी इस चीज को क्वेश्चन करवाया है। चलिए मैं बता देता हूँ क्या होता है Percentile।
बच्चे Percentile का मतलब क्या होता है? Percentile का मतलब होता है कि किसी भी किसी भी सीरीज को आप हंड्रेड इक्वल्स पार्ट में डिवाइड कर दें और हर पार्ट का जो एंड वाला नंबर होगा वो उसका फर्स्ट Percentile होगा। तो अब आपके पास में इसी तरीके से अगर आप फॉर्मूला मैं बताऊं आपके पास में साइज ऑफ Percentile वन, तो वही रहने वाला है एन प्लस वन, लेकिन हंड्रेड पार्ट्स में डिवाइड कर रहे तो हंड्रेड टर्म। इसी तरीके से अगर पी टू निकालेंगे आप तो पी टू क्या होगा, तो टू से मल्टीप्लाई, क्योंकि पहले फर्स्ट वाला निकालो ना कि फर्स्ट वाले का एड्रेस ले लो, फर्स्ट वाले पार्ट का पार्टीशन का एंड क्या है, तो टू से मल्टीप्लाई कर दोगे तो सेकंड पार्टीशन के एंड पे पहुंच जाओगे। तो ये इसका अपना एक फार्मूला होता है। तो इसी तरीके से आप जो है इसको अपना individual series and discrete series में आप कैलकुलेट कर सकते हो। अगर आपके पास पे एक क्वेश्चन है, देखो ये क्वेश्चन था ना जिसमें मुझे पी सेवेंटी एंड ये कुछ कैलकुलेट करना था पी सेवेंटी, तो पी सेवेंटी मैं कैसे कैलकुलेट करता है इस सीरीज के अंदर। हम्म तो देखो बच्चे पी सेवेंटी, तो पी सेवेंटी का साइज कैसे लेता मैं, सेवेंटी अपॉन एन, एन कितना है मेरे पास में, एन मेरे पास में नौ है, तो नौ प्लस एक डिवाइडेड बाय हंड्रेड। तो पी सेवेंटी पार्ट कैसे लेता मैं, seventy into ten by hundred, तो पी सेवेंटी क्या आता सेवन। तो सेवन्थ प्लेस पर कौन है, one two three four five six seven. तो यहाँ पर पी सेवेंटी की वैल्यू क्या आ गई मेरे पास में, one two three four five six seven, twenty five मेरा क्या है इसका आंसर है। अगर बात करो डिस्क्रीट सीरीज, अगर बात करते हैं डिस्क्रीट सीरीज की तो वो भी देख लीजिए। सबसे पहले मेरे पास में एक्स है और इसकी फ्रीक्वेंसी है, ये बच्चा गलत कर रहा है, तो वही क्वेश्चन हो गया ना एक्स का। चलिए कंटिन्यूस सीरीज, वो तो आपको पता लग गया ना डिस्क्रीट कैसे होगा, इसको खत्म ही करते हैं आज हम, कल मोड पढ़ेंगे, मतलब नेक्स्ट क्लास में मोड पढ़ेंगे।
देखो बच्चे, तो सबसे पहले मेरे पास में यहाँ पर एफ है तो मैं क्या करूँ, इसको सी एफ में कन्वर्ट करता हूँ। तो 10 और 20, 30 और 20, 50, 15, 65, 70, 80 और ये 100। तो यहाँ पे मेरा एन इक्वल्स टू क्या आ गया, 100 आ गया। तो सिमिलर मुझे क्या निकालना है यहाँ पर, सबसे पहले फोर्टी फिफ्थ Percentile. चलिए size of P forty fifth, तो इक्वल्स टू क्या आएगा, forty five N, continuous series है तो सिर्फ एन बाय हंड्रेड आएगा, और आपके पास में तो size of P forty five, अब फोर्टी फाइव एन हमारे पास में क्या है, सौ अपॉन सौ, size of P forty five. Solve करते हैं यहाँ पर हम, तो क्या आ गया हमारे पास फोर्टी फाइव। अब फोर्टी फाइव हमारे पास में किसमें आएगा, देन इसमें आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा इसका फॉर्मूला क्या रहने वाला है, पी फोर्टी फाइव कैलकुलेट करने के लिए L plus forty five N by hundred minus C F upon F into I. तो सॉल्व करेंगे P forty five equals to L, L क्या है मेरे पास में थर्टी प्लस फोर्टी फाइव, क्या आएगा forty five minus C F, C F क्या होगा मेरे पास में इसके ऊपर वाला थर्टी अपॉन एफ, एफ क्या होगा मेरे पास में ट्वेंटी और आई क्या है मेरे पास में पाँच। तो सॉल्व करेंगे यहाँ पर हम thirty plus fifteen by four, solve करेंगे आगे थर्टीन प्लस थ्री पॉइंट चार बारह, चार सत्ते अट्ठाईस, चार पंचे बीस, सेवन फाइव, तो कितना आ गया thirty three point seven five. ये मेरा फाइनल आंसर है। क्लियर है बच्चे, एन बाय ये समझ में आ गया आपको। तो बच्चे ये एक जो है आपके पास में पार्टीशन था, जिसमें पी आपके पास में डी, ऐसा कुछ छोटे मोटे वैल्यूज पूछ लेते हैं वो, तो आपको ये सब कुछ पता होना चाहिए। तो आपने ये भी कर लिया, मीन पूरा अच्छे से करा है आपने, आपने मीडियन कर लिया आपने, अब आपने जो है पार्टीशंस कर लिया। मोड अब हम करेंगे, मोड के बाद फिर हमें करना है अभी ज्योमेट्रिक मीन हमें पढ़ना है, हार्मोनिक मीन पढ़ना है हमें, वेटेज मीन पढ़ना है हमें, ये कुछ दो चार चीज़ें हमें पढ़नी है अभी, और उसके बाद मेजरमेंट ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी आपका पूरी तरीके से टॉपिक ये कवर होगा। तो इसको हम नेक्स्ट क्लासेस में करेंगे। फाइव से मल्टीप्लाई नहीं करा क्या मैंने? कर दिया बच्चे, ये पाँच चौक बीस चार कर दिया ना मैंने इसको, तो ये पंद्रह बटे चार हो गया ना, सीधा मल्टीप्लाई कर दिया मैंने, पाँच से चार काट दिया ये, ये ठीक है बच्चों। हाँ सिलेबस ज़्यादा नहीं है, कुछ आपके पास यूनिट्स हैं और यूनिट्स के टॉपिक्स बहुत लिखे हुए हैं, वो सब आपका इजीली हो जाएगा। अभी हमारा एग्ज़ाम नवंबर में और हमारे पास में अगस्त सितंबर अक्टूबर, अगस्त सितंबर अक्टूबर, अब हम हर महीने एक महीने के अंदर एक यूनिट से ज़्यादा हम कवर करेंगे, क्योंकि अभी तो ऐसा है कि बच्चे अभी एडमिशन्स अभी कॉलेज ओपन नहीं हुए हैं, और कॉलेज ओपन नहीं हुए हैं तो अभी आ, अब ओपन होंगे अगस्त से, अब उसके बाद बच्चे सब्जेक्ट ले लेंगे, देन उसके बाद फिर क्लासेस को फिर पूरा एक घंटा, और हो सकता है रेगुलर क्लासेस भी मैं फिर करूँगा। अभी आधा ज़्यादा कोर्स अभी खत्म हो जाएगा तो फिर जो बच्चे अब आएंगे थोड़ा उनके लिए बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, इसलिए थोड़ा सा मैं स्लो लेकर के चल रहा हूँ जानबूझ करके।